Priyanka लड़ेंगी wayanad से चुनाव, भाई संभालेंगे Raebareli, बहन देखेंगी wayanad. रणनीति तैयार, परिवर्तन के बहे बयार। यूपी चुनाव में बदली congress की फिजा। देश भर में चुनाव संपन्न हो गए हैं, आंकड़े भी पक्ष विपक्ष की लड़ाई पर शबासी जता रहे हैं। कांटे की टक्कर, मगर भाजपा ने खड़ी करी अपनी सत्ता। वहीं सवाल यह भी है, दो जगह से चुनाव जीतने के बाद राहुल कौन सी सीट को अपनाएंगे? ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि इस बार राहुल मां की सौंपी और congress की विरासत वाली सीट को अपना कर सकते हैं। तो ऐसे में फिर सवाल है कि आखिर wayanad का क्या होगा, जहां से राहुल बतौर दूसरी बार चुनाव जीते हैं। तो चलिए आपको समझाते हैं कि आखिर congress इस बार क्या विचार कर रही है। और सूत्रों के बीच से कयास भरी खबरें भी जो सामने आ रही हैं वो यही है कि कहीं ना कहीं priyanka gandhi के प्रशंसकों के लिए किसी बड़ी खुशखबरी से कम नहीं है। ऐसा माना जा रहा है कि इस बार wayanad से चुनाव लड़ सकती हैं priyanka gandhi, पूरी तरह से राजनीति में अपना पैर भी जमा सकती हैं। लेकिन इस बात में कोई दो राय नहीं है कि यूपी में इलेक्शन के वक्त congress का प्रदर्शन को बेहतर करने में सबसे ज्यादा हाथ रहा है तो खुद priyanka gandhi का, और यह बात खुद rahul gandhi भी कहते नहीं थकते। और इसी बीच हाल ही में rahul gandhi ने भी ये बात कही थी कि अगर pm modi की टक्कर में मेरी बहन खड़ी होती है तो वाराणसी में भी जीत लेती। अब ऐसे में सवाल यह है कि क्या प्रियंका बहन को राहुल भैया चुनावी मैदान में उतारना चाहते हैं? क्योंकि जब भी priyanka gandhi से सवाल किया जाता है तो वो राजनीति के मैदान में उतरने से साफ मना कर देती हैं। लेकिन वो भले चुनाव में ना खड़ी हों, लेकिन राजनीति की पकड़ उन्हें तो विरासत में मिली है। इस बात को विपक्ष क्या सत्ता पक्ष भी अब महसूस करता होगा, क्योंकि यूपी का उलटफेर इस बात का उदाहरण देने के लिए काफी है। हालांकि जब भी प्रियंका से चुनाव में उतरने के लिए पूछा गया तो अक्सर वह यह बात कहती आई हैं कि अगर मैं राजनीति में पूरी तरह से उतरी तो भाजपा को मेरे परिवार पर परिवारवाद का आरोप लगाने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगेगा, और अगर मैं उतरी तो तीनों लोगों में मेरे परिवार से मैदान में होंगे। ऐसे में मैं बाहर रह करके भी इस देश की जनता के लिए काम कर रही हूँ, उसके लिए जरूरी नहीं कि मैं राजनीति में उतर कर चुनाव लड़ूं और जीतूं। बहरहाल अब देखना होगा कि wayanad पर प्रियंका की दावेदारी होगी या फिर कुछ और पार्टी की रणनीति हो रही है तैयार।